Hello friends, S M T channel में आपका दिल से स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग Profit and Loss का जो स्टेटमेंट है HDFC Securities में, वो हम लोग कहाँ पे देख, देख पाएंगे ये हम लोग देखेंगे, क्योंकि जो नया एप्लीकेशन में कुछ चेंजेस हुआ है HDFC Securities mobile application पर, तो यहाँ पे काफ़ी लोगों को Profit and Loss statement दिखाई नहीं दे रहा है। तो हम लोग Profit and Loss statement को देखेंगे और एक्स्ट्रा हम लोग देखेंगे कि आप तक आज का डेट तक आज को कितना भी आपको Dividend मिला है उसका हिस्ट्री आप कैसे चेक करें। ठीक है, आपको अगर कोई Dividend मिला है तो कहाँ पे शो करता है ये ऐप में, HDFC Securities mobile app में। ये दोनों चीज़ हम लोग आज देखने वाला है। तो फर्स्ट क्या देखेंगे हम लोग, Profit and Loss statement, ठीक है, और हम लोग देखेंगे Dividend हिस्ट्री कि आपको कितना पैसा अमाउंट Dividend से मिला है आज तक। ठीक है, तो ये दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप अगर रेगुलरली ट्रेड करते हो तो आपको जानना ज़रूरी है कि आपने कितना पैसा प्रॉफिट किए हो, कितना लॉस किए हो, कितना अमाउंट आपका अभी तक Dividend के रूप से आपको स्टॉक्स में मिला है। तो वीडियो को ज़रूर देखिएगा इन तक, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको दिखाऊंगा। और अगर आप फर्स्ट टाइम चैनल में विजिट कर रहे हो तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर Subscribe कर लीजिएगा, क्योंकि इससे बहुत इनकरेज मिलता है और नया नया वीडियो मुझे पब्लिश करने के में बहुत इंटरेस्ट मिलता है। And thank you for your all support. तो चलते फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो देखिए, पहला जो आपको काम करना है, पहले आपको लॉगिन कर लेना है HDFC Securities में। जैसे आप लॉगिन करेंगे तो आपको ऊपर में थ्री एक लाइन दिखाई देगा। यहाँ पे आप देख सकते हो एकदम ऊपर में थ्री लाइंस, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। ठीक है, तो जैसे आप क्लिक करेंगे ऐसा आपको पेज दिखाई देगा जो अभी डिस्प्ले हो रहा है। और यहाँ पे आने के बाद आपको क्या करना है, reports section में जाना है। ठीक है, ये वाला जो reports section है मैं आपको यहाँ पे हाईलाइट कर रहा हूँ। तो यहाँ पे reports section में आपको यहाँ पे जाना है और यहाँ पे आप देख सकते हो कैपिटल गेन स्टेटमेंट है और एक Profit and Loss statement है। ठीक है, तो आपको Profit and Loss statement में आके यहाँ पे क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पे अभी क्लिक कर रहा हूँ Profit and Loss statement में। तो आपने जहाँ पे जो भी फाइनेंशियल है उसको आप यहाँ पे आके चेक कर सकते हो। फाइनेंशियल ईयर 2021 जो भी है, जो भी फाइनेंशियल ईयर का है। तो मैं अभी 2021 टू 2022 का फाइनेंशियल ईयर का मैं स्टेटमेंट चेक करके आपको दिखाता हूँ कि कित-, कैसे Profit and Loss statement and Dividend का अमाउंट कैसे चेक करना होता है। तो यहाँ पे start date and end date यहाँ पे देखिए, फर्स्ट अप्रैल से 2021 से, फर्स्ट अप्रैल 2021 से यहाँ पे टू डेट है thirty first March two thousand twenty twenty sorry two thousand twenty two, ठीक है। तो first April two thousand twenty one to thirty first March two thousand twenty two जो करेंट फाइनेंशियल ईयर है, ठीक है, उसमें हम लोगों को दिखाई देगा profit and loss statement and dividend amount. तो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं विदाउट यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ क्योंकि मुझे चार्जेस विदाउट देखना है, क्योंकि विथ चार्जेस मुझे नहीं देखना है, तो मैं विदाउट चार्जेस देखता हूँ। आपका अगर विथ चार्जेस देख, देखने का आपको इंटरेस्टेड है तो आप विथ कर सकते हैं और आप विदाउट भी कर सकते हैं। तो मैं जैसे विदाउट यहाँ पे चेक किया, अभी आपको यहाँ पे सबमिट करना है, सबमिट वाला बटन में आपको क्लिक करना है। तो मैंने यहाँ पे सबमिट में क्लिक किया तो देखिए मेरे सामने पूरा हिस्ट्री आ जाएगा यहाँ पे कि इक्विटी सेक्शन में मैंने अभी तक कितना प्रॉफिट कमाया है और यहाँ पे मेरा जो Dividend amount है अभी तक मुझे Dividend से कितना पैसा मिला है, बहुत ही छोटा अमाउंट, बट स्टिल एक साल में six thirty rupees make sense, क्योंकि ये फ्री में है, इसमें कोई आपका इंटरेस्ट भी नहीं लगता है, ठीक है। तो यही आपको जाके ये आपको Dividend हिस्ट्री, आपको यहाँ पे इक्विटी सिलेक्ट करना है, एसेट नहीं। इक्विटी में जाएंगे तो आपका पूरा यहाँ पे profit and loss total income दिखाई देगा एंड उसके बाद आप यहाँ पे Dividend हिस्ट्री बोल के एक ऑप्शन है, यहाँ पे आप Dividend हिस्ट्री भी देख सकते हैं। इसका आपका टोटल इनकम यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका है, बट जैसे कुछ चेंजेस हुआ है एप्लीकेशन पर, काफ़ी सारा जो मेनूस है, काफ़ी सारा जो ऑप्शंस है, इधर का उधर हो गया है, नीचे जो ऑप्शन था वो नीचे ऑप्शन अभी ऊपर मूव कर दिया गया है। तो ऐसा बहुत सारे चेंजेस हुआ है, तो लोगों को फाइंड करने में दिक्कतें हो रही है। तो मैं से सोचा कि जो हमारे जो व्यूअर्स है मेरे चैनल में जो भी व्यूअर्स आते हैं, देखते हैं मेरे चैनल को, उससे थोड़ा ये वीडियो देखने के बाद थोड़ा सा भी हेल्पफुल होगा उन लोगों के लिए, क्योंकि Profit and Loss statement के साथ साथ आप Dividend भी कैसे चेक करते हो ये आपको आज ये वीडियो देखने के बाद ज़रूर पता चल जाएगा। तो होपफुली वीडियो को थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगा है, आपको हेल्प रहा होगा। अगर हेल्प लगा है तो आप ज़रूर इसको अपने दोस्त लोगों के साथ शेयर कीजिएगा एंड चैनल के साथ जुड़े रहिए। वीडियो को ज़रूर लाइक एक कर दीजिएगा एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं ऐसी informative videos के साथ in next video. Thank you.